So hello everyone, I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Question series, जिसके अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे और सबके सॉल्यूशंस भी मैं आपको दूंगा। Question series के फर्स्ट वीडियो में हम एरे का क्वेश्चन करेंगे, जो कि specimen Question paper में आया है इस बार के सेकंड semester वाले specimen Question paper में। तो वीडियो में हमने पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया है और उसका जो सॉल्यूशन है, यानी कंप्लीट जो program है, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक अपना कोर्स नहीं कंप्लीट किया है तो आपके वो सारे वीडियोस semester 2 के लिए पड़े हैं चैनल पर, आप उन्हें देख लीजिए और अपना कोर्स ख़त्म कीजिए और स्टार्ट कर दीजिए मेरे साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसमें हमको एक क्लास बनानी है जिसमें हमको कैरेक्टर array of size 10 declare करनी है। फिर एरे में हमको कैरेक्टर्स एक्सेप्ट करने हैं, मतलब यूजर से इनपुट कराना है। एंड फिर count number of upper case letters and count number of vowels. फिर हमें बताना है कि कितने अपर केस लेटर हैं उस एरे में और कितने वॉवेल्स हैं। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको इंपोर्ट वाली लाइन लिखनी होगी। So import Java dot util dot asterisk, और सबसे पहले क्लास बना लेते हैं। तो क्लास का नाम रख देते हैं काउंट, क्योंकि हमें काउंट करनी है चीज़ें, सो उसी से रिलेटेड नाम रखते हैं, आप कोई भी रख सकते हैं। फिर एक फंक्शन बना लेते हैं वाइड डिस, फंक्शन का भी आप कोई भी नाम रख सकते हैं। अब हमको इसमें वेरिएबल्स सारे डिक्लेयर कर लेते हैं। सबसे पहले तो हमें एक एरे चाहिए, तो एरे कैसे डिक्लेयर करते हैं, टाइप लिखना है, फिर उसका नेम लिखना है, फिर एरे का सिंबल बनाना है इक्वल टू, फिर न्यू कीवर्ड का यूज करना है, फिर दोबारा से उसका टाइप लिखना है और फिर हमें इसकी साइज़ बतानी है। तो 10 साइज है तो 10 हम लिख दे रहे हैं। फिर हमें एक वेरिएबल चाहिए जिसमें हम स्टोर कराएंगे कितने अपर केस लेटर हैं और कितने वॉवेल्स हैं। तो दो वेरिएबल चाहिए, पहला है वॉवेल्स के लिए काउंट वॉव, जिसकी वैल्यू हम 0 भी रख रहे हैं। अभी स्टार्ट करना है तो 0 से इनिशियलाइज कर लेते हैं। दूसरा है काउंट अप, इसकी वैल्यू भी 0 है। फिर हमें स्कैनर लिखना है, तो स्कैनर वाली line scanner S C equal to new scanner system dot in तो ये वाली लाइन हो गई। अब हमें क्या करना है, हमें एरे इनपुट कराना है। तो एरे के इनपुट कराने के लिए हम, हमें लूप की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हमें 10 कैरेक्टर्स इनपुट कराने हैं। तो एक लूप है जो कि 10 बार चलेगा और उसी के अंदर हम एक स्टेटमेंट लिख देंगे और 10 बार इनपुट करा लेंगे। तो पहले लूप बना लेते हैं। सो, ये उसी के नीचे ही है। For int i equal to zero i less than ten और आई प्लस प्लस। इसके अंदर स्टेटमेंट क्या होगा, हमें कैर में इनपुट कराना है, सी एच में, सी एच नाम था उसका, तो सी एच के आई इंडेक्स पर हमें इनपुट कराना है। और कैरेक्टर को इनपुट कराने के लिए हम S C dot next dot char at zero इसका यूज करते हैं, तो वो हम लिख दिए रहे। जैसे इंट के लिए S C dot next int करते हैं उसी तरह। तो इससे क्या होगा, इससे हमको एरे में इनपुट मिलेगा। पीछे मैसेज भी दे देते हैं, तो इसी के नीचे हम मैसेज भी दे रहे हैं यूजर को कि वो इनपुट करे। इस तो हम लिख देते हैं इंटर टेन कैरेक्टर्स, तो इससे उसे पता चल जाएगा कि अच्छा इनपुट करना है। तो ये मैसेज आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, चाहे तो आप लिख दें या फिर नहीं। हाँ, तो अब इसके आगे अब यहाँ तक हमारे पास एक एरे आ चुकी है। अब हमको एरे में काम करना है। तो एरे में हमें सबसे पहले चेक करना है कि कितने वॉवेल्स हैं और हमें चेक करना है कितने अपर केस हैं। तो हमें एक लूप लगाना पड़ेगा क्योंकि 10 बार हमें चेक करना पड़ेगा। तो int j equal to zero, i less j less than ten और जे प्लस प्लस। तो हमें चेक करना है कि अपर केस है या नहीं। तो इफ़ लगाएंगे, if C C H C H of J dot is upper case, तो इसका हम यूज करेंगे यहाँ पर फंक्शन का। अगर ऐसा होगा तो, तो अगर ये इफ़ में ये कंडीशन ट्रू होगी तो इसके अंदर आएगा, मतलब कि वो अपर केस है। अगर अपर केस है तो हम काउंट अप को प्लस प्लस करा लेंगे, मतलब उसकी वैल्यू एक बढ़ जाएगी। प्लस प्लस का मतलब होता है एक बार वैल्यू बढ़ गई, तो जितनी बार इसके अंदर आएगा मतलब उतनी बार वो अपर केस होगा, उतनी बार काउंट अप की वैल्यू बढ़ जाएगी। तो मैं एट लास्ट program के ये पता चल जाएगा कितने अपर केस लेटर्स हैं। तो इतने program से हमको क्या मिलेगा, यहाँ तक काउंट अप, मतलब कि देखिए सबसे पहले जे की वैल्यू जीरो है, सी एच ऑफ जे मतलब सी एच ऑफ जीरो, तो हमें जो एरे में एलिमेंट्स आएंगे उसमें जो जीरो इंडेक्स पर होगा वो चेक होगा पहली बार में, क्या वो अपर केस है। अगर वो अपर केस होगा तो काउंट अप की वैल्यू प्लस प्लस हो जाएगी। तो इस तरह दस बार लूप चलेगा तो दस बार एक एक करके सारे कैरेक्टर्स आएंगे इसमें इस वाले सी एच ऑफ़ जे में, और एक एक करके काउंट अप की वैल्यू बढ़ती जाएगी। तो एट लास्ट हमें सारे अपर केस मिल जाएँगे कि कितने अपर केस है, वो काउंट अप को फिर हम प्रिंट करा लेंगे। तो पहली कंडीशन तो थी अपर केस को चेक करने की, फिर ये जो नीचे आपको दूसरी कंडीशन दिख रही है, इसमें हम क्या चेक करेंगे, क्या वो वो वॉवेल है या नहीं। तो यहाँ पर हम कितनी कंडीशन, बहुत सारी, यहाँ पर टोटल दस कंडीशन इसके अंदर है। If C H of J is equal to A और C H of J is equal to E, तो इन दसों में से कोई भी कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो हमको यहाँ पर ये कंडीशन मतलब ये इफ़ मतलब इफ़ के अंदर चला जाए। तो ऐसे सबसे पहला है C H of J equal to A, C H of J equal to E. तो हमें यहाँ पर दस बार चेक करना पड़ रहा है, इसलिए चेक करना पड़ रहा है क्योंकि हमें चेक करना है क्या वो कैप वो वॉवेल है या नहीं। तो कितने वॉवेल्स होते हैं, टोटल पाँच होते हैं, ए ई आई ओ और यू. लेकिन यहाँ पर अपर केस लोअर केस दोनों कैरेक्टर हो सकते हैं उसके पास, तो इसलिए हमें दस बार चेक करना पड़ा। और यहाँ पर और इसलिए लगाया है क्योंकि इनमें से कोई भी कंडीशन अगर ट्रू हो, ये और का साइन है जो डबल डंडे वाले हैं, तो कोई भी कंडीशन ट्रू हो तो ये कंडीशन ट्रू हो जाए। तो अगर ऐसा होता है तो हम क्या कराएँगे, अंदर इसके काउंट वाव को प्लस प्लस करा लेंगे। अगर ऐसा होता है तो काउंट वाव में अभी तक क्या था, जीरो था, और जितनी बार कोई हमें वॉवेल मिलेगा हम एक बार बढ़ाते रहेंगे। तो अभी तक हमारे पास क्या हुआ, हमारे पास कितने वॉवेल्स हैं और कितने अपर केस हैं इसका डाटा मिल चुका है, ये दोनों में स्टोर हो चुका है। इतना program होने के बाद अब हमें सिर्फ प्रिंट कराना है। प्रिंट कराने के लिए सिर्फ सबसे पहले तो हम एक प्रिंट कराएंगे, सबसे पहले एरे ही प्रिंट करा लेते हैं पूरी। तो एरे प्रिंट कराने के लिए हमें लूप की ज़रूरत पड़ेगी। तो for int k equal to zero, k less than ten और के प्लस प्लस। अगर ऐसा हो ये लूप दस बार चलेगा और हमें प्रिंट क्या कराना है, हमें प्रिंट कराना है, अभी हम शॉर्ट फॉर्म ही लिख रहे हैं system dot out print line का, हमें प्रिंट कराना है एरे प्रिंट करानी। तो एरे क्या है, सी एच, सी एच का के, तो दस बार लूप चलेगा और हमारे पास टोटल दस वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो यहाँ पर एरे प्रिंट हो गया। अब हमें प्रिंट कराना है कितने अपर केस लेटर हैं, तो उन्हें भी प्रिंट करा लेते हैं। इंटर वो sorry number of upper case, तो ये जितना डबल कोट्स के अंदर होता है वो तो एज it is print हो जाता है, प्लस काउंट अप, और हमें प्रिंट कराना है नंबर ऑफ वॉवेल्स, तो वो किस में स्टोर है, काउंट वॉ में।
और यहाँ पर हम सबसे पहले एक फ़ंक्शन बंद करेंगे जो वाइट डिस्क था, उसके बाद इस ब्रैकेट से हम क्लास को बंद करेंगे। सो ये था पूरा program. सबसे पहले हमने यहाँ पर इंटर करवाया सारी वैल्यूज़ को, उसके बाद फिर हमने एक एक यहाँ पर ये लूप लगा करके इसके अंदर हमने चेक किया दस की दसों वैल्यूज़ को, क्या वो अपर केस है या फिर क्या वो वॉवेल है। उसके बाद फिर हमने यहाँ पर प्रिंट करा दिया सब कुछ। तो टोटल तीन भाग थे इस program के। पहला था इनपुट कराना, दूसरा था चेक करना, तीसरे में हमने आउटपुट करा दिया। I hope कि आपको ये program समझ में आया होगा। अब आप क्या कीजिए कि अपने बुक में जो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हो या फिर इससे सिमिलर क्वेश्चंस हो, आप उन्हें सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको program में कोई लाइन नहीं समझ में आई तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो से अगर कोई हेल्प मिली हो तो आप लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।